तो इसको क्या बोलते हैं? CPU इसको बोलते हैं CPU CPU का मतलब होता है Central Processing Unit और यह इसका main head है इसके अंदर ही सारा दिमाग है इसका ठीक है इसको क्या बोलते हैं? Monitor क्या बोलते हैं? Monitor इस पर अपने को दिखता है जो भी अपने काम करते हैं वो सब इसमें दिखता है यह क्या है? Mouse और यह है keyboard आप इसको on कैसे करते हैं? पता है आपको? यह है ना? बटन इसको दबाईए आप on का जोर से प्रेस कर भीज़े ठीक है? यहाँ पर light आगई? keyboard में भी light जलेगी एक जली? यहाँ भी light आगई? इसके connection भी आपको सिखाएंगे तो आपने देखा थोड़ी समय बाद यह on हो गए यहाँ पर light है उब लिंक कर रही है हमारे यह monitor पर display आगए है अब यह mouse लीजिए mouse को इस परकार से पकड़िए इसके बाद में यह आपके Ubuntu है एक window होता है विंडो का अलग सिस्टम है यह Ubuntu का है ठीक है तो यह right click काम करेगा यहाँ पर आपको क्या दिख रहे है यह वाला है न इसके उपर लईए यह arrow दिख रहे है न आपको इससे इसको पकड़िए इदर वाला button दबा लीजिए दबा के रखिए उदर खींचिए इसको दबाए दबाए इसको उदर ले जाए देखो मैं बताता हूँ यह वाला mouse यहाँ पर हमने रखा और यहाँ से नहीं तो इस पर right click करेंगे यह right click वो होता है left click यह होता है इसको close कर देंगे यह close हो गया अब इस पर आपको यह क्या दिख रहा है इनको बोलते है folder folder गमला जैसे किताब होती है वैसे यह folders है ठीक है और इसमें कुछने कुछ data है किसी में कोई video है किसी में song है किसी में कोई file है यह क्या है file दिख रही है आपको यह mp4 है इसके आगे extension होता है dot mp4 तो जो मैं बता रहा हूं समझ आ रहा है इसको क्या करते है folder क्या करते है folder ठीक है इस folder के उपर mouse का arrow लाओ यह arrow होता है यह जो आपको तीर दिख रहा है यह arrow होता है क्या होता है arrow क्लिक करो दूसरी साइड का क्योंकि इसमें वंटू में क्या होता है वह वाला बटन काम करते है अपने राइट वाला और नॉर्मल जो विंडो होती है उसमें लेफ्ट का बटन काम करता है तो यह ओपन पे लाइए अब आप चाहें लेफ्ट दबा दो कोई भी दबा दो ठीक है यह फाइले खुल गई अब इनको चलाने का जैसे है यह वीडियो है अभी तो यह वीडियो बता रहें तो दो बार इस पे क्लिक करेंगे तो यह चल जात है ठीक है